खुल जाएंगे आपके सारे रास्ते परिच्छा में सेलेक्षन ले तो सही जीवन में सब होगा हासिल तू सेलेक्षन की जित पर अड़ तो सही आधिती क्लासेश एक्जाम गुरु चैनल में आप सबका स्वागत है आज भारत का समान भूल की पहली क्लास है जैसा कि आप सालवर्ड में देखते होंगे आपके एक्जाम में भी दो यार चौदर से लेकर अब तक जितने भी एक्जाम हुए हैं आप उसमें देखेंगे भा भारत के नदियों से प्रस्ट जो है आते हैं उसको देखते हुए टीम द्वारा जो है मत्रपूर प्रस्ट जो आ चुके हैं आएंगे आने के उमीद है उन्स सबको जो है इस क्लास में संगलित कर दिया गया है तो आए देखते हैं आची क्लास जो है भारत की नदिया याद साने से पहले भारत के समान परिवेश राजयों की बिश्यम कुछ बताना चाहेंगे आप देखेंगे इसमें धारत में राजयों के संख्या अठाई से आप जानते होंगे तीक है केंसासित राजों के संख्या आप यह भी जानते होंगे आठ है अस्थल रूद या लैंड लाक या भू आवेश्टी देश राजे या वे राजे जो है जिसके चारों और क्या हो जो भूमी हो उसे अस्थल रूद या आप काते है ठीक है इसनकी संख्या 5 है या भारत के 30 राजों की संख्या 9 है और भारत में राजों के राजबासा की संख्या कितना है यह भी 9 है यहाँ दो चीज़ जानेंगे भारत के भूगल सुरू करने से पहले जो है यह आपको जाना जो दो डेट याद रखेगा 31 अक्टूबर 2019 का रेट से एक दू प्रस्ट आते हैं ठीक है और अभी आप देखेंगे आया भी था 31 अक्टूबर 2019 को जम्मू कस्मीर राज को केंसासित राज बना कर दो राजों में बना दिया गया ठीक है पहला लद्दाक और दूसरा जम्मू कस्मीर ठीक है याद रिखेगा और लद्दाक के प इसे फार राज पैल जैँन ऐस्तुद्धूर तो आपको कमेंट में बाक्स में बटाना है गिरिशन मुरमू वर्तमान में किस पटे हैं ठीक है तो यह याद रखिये गा 31 अक्टूबर वाला दूसरा डेट हमने बताया कि 26 जनुरी 2020 को 9 केंसासित परदेशों में ठीक है पहले साथ था तो यह हो गए तो 9 हो गए तो 9 केंसासित परदेशों में दादर नगर हवेली तथा दमन और दीव को एक केंसासित राज बना दिया गया और जिसका नाम दादर और नगर हवेली एवं दमन दीप रखा गया याद रखेगा जिस राज की राजधानी दमन है यह भी आप इंपोर्टन है याद रखेगा इसलिए अब भारत में केंसासित राजों के संक्या कितनी हो गई 9 से घटके 8 हो गई ठीक है अब यहाद देखेंगे केंसासित जो है लगदा के आप देखेंगे कौन है बीडी मिस्त्रा जी और पांडुशेरी के तमिल साई सुन्दर राजन ठीक है अब लोग आते हैं भारत की नदियों को विसे में बढ़ने के ठीक है जैसे आप देखते हूं यह चित्र एक ही मैं बता दू भूगोल को जानने के लिए या कि मेंवार से कितने राजासपर्ष करते हैं चीन से कितने राज करते हैं बघलादेश से कितने ओन चाहिए आठ राजों में जैसे आप जानते होंगे यहां सिक्कीम, औरांचल प्रदेश, नागा लेंड, मणीपूर, मिजोरम, त्रिकुरा, मिखाले, असम ठीक है बिल्कु गया है कुछ क्या करते हैं अमरकंटक से पठार से निकले नर्मदा नदी को कुछ सक्पुड़ा परवत को कुछ बिंद परवत को अलग करते हैं याद रिखेगा यानि दच्छड भारत की नदिया घरम चर्चा करें तो यह गर्मी की दिनों में सुख जाती हैं और यह बारों यह बास हो किया सकते हैं या जल अस्थान तीन तीन उर से किसी अस्थल से घिरा हो ऊसे क्या बोलेंगे खाड़ी और एक और परिभासा होता है कि जब कोई अस्थल जब कोई अस्थल तीन और जल से गिरा हो एक दो तीन उसे क्या बोलेंगे ब्रादी बोलते हैं तिक है जैसे ये हिससा देखिए दच्छड भारत का ये अस्थल है और तीन और से जल से गिरा ही या बंगाल की खाड़ी नीचे हिंद महासागर तिक है और इधर क्या है ओरफ सा ठीक है आप जानते भी होंगे कि यह जो तड़का लाता है यह भारत का पूर्वी तड़का लाता है यह पुर्वी तड़का लाता है इस पूर्वी तड़का लाता है इस पूर्वी तड़का आप जानते होंगे इसका विवाजन ऐसे भी किया जाता है यहां से लेकर यहां के तटको कुरमोंडल तटका जाता है और यहां से यहां के तटको जो है उतकल तट या सरकार तटका जाता है मैं इसकी पहले क्लास में बता चुका हूँ बस आपको रिवाइश करा रहा हूँ पश्मी तट में आप देखेंगे यहां के यहां के तटको मालवार तड़काते हैं और यहां से यहां के तड़को कुकर तड़काते हैं ठीक है तो भारत के आज में नदियों के चुकी क्लास है तो नदियों के इसे में चर्चा करेंगे आप समझ के होंगे कि भारत के नदियों पे उत्पत्ति के अधार पे दो भागों बाटा गया है एक बारा मासी असरदा बहार नदियां और इधर जो है दच्छिट भारत की नदियों को बाटा गया है आईए थेरी क्लास में इसको देखा जाए कि भारत की नदियों का विभाजन उत्पत्ति अमजल के अधार पर दो भागों में भिवाजित किया जाता है ठीक है पहला हिमालाई नदिया और दूसरा प्रादीपी नदिया आप इधर देखिए ये हिमालाई परवत देखी रहा होंगे तो हिमालाई से नदिया निकलती है तो इसलिए इसको हिमालाई नदिया भी कहा जाता है और इसे जो है बहर सद्धाबाहार बन होता है, सद्धाबाह्र मों मतलब क्या, उसकी पतियां जो है जरती नहीं है या सभी पीड़ों का एक साथ अलग समय फे गिरती है। तक है यह का जाता है। our यह तरह से सद्धाबाHAR नदियां जिसमें पानी हमेसा जाता है। अभी यहां देखिए कावेरी नदी, कावेरी नदी जो है, पानी जो है, सुखता नहीं है, ठीक है, आप एक ची और बता दे आपको, कावेरी नदी को दच्छिड भारत की गंगा कहा जाता है, आप अकसर कर नफ्यूज करते हैं कि दच्छिड की गंगा तो गोदावरी को कहा जाता है, जब प्रस् कुछ शूटे मत। परिवासा की रूप में देखा जाए कि हिमालाई नदियां या बाहरामासी नदियां या सदाबाहर नदियां यह नदियां हिमालें से निकलती हैं जैसे गंगा, यमुना, गोम्ती, घागरा, गंडग, कोसी, महानदी, मानदी, ब्रंपूत, सिंदु, सब्सक्राइब नदियां, अभी आगे चलके मेरे इसी क्लास में ही बताया जाएगा आपको कि उपत्ति कहां है, यह कहां जाके मिलती है, कौन सी बाद है, इस पे सब कुछ बताया जाएगा, लाश्तका बने रहेगा, अभी क्लास जो है, थोई देर बाद जो है, बिकुर क् जल्दी समझ में आ जाएगा, अब मुझे भी लेक्षर देने में आसानी होगा, अब देखेंगे, प्रादीपी नदिया किसे कहेंगे, यह नदियां दच्छल भारत की नदियां कहलाती है, जैसे चंबल नदी, बितवा नदी, दामोदर नदी, स्वर नदी, नर्मदा नद अपवाद में कावेरी नदी, याद रखिएगा, प्रादीपी नदी नदियों से अपवाद में आती है, अब प्रस्ट में आप बताएंगे, कि जो है कावेरी जल्विवाद अभी सुप्रिम कोड में चर्चा भी रहा, किन-किन राज्यों के बीच में है, आप कमेंट बाक सिर्दम आप मेरे इसाफ से जो भी मेरा अन्वह रहा है आखे आप बंद कर लेंगे बंद करने के बाद बिल्कुल कौन सा कहा है आपको मालूम ना चाहिए एक गुरुपए का ऐसे ब्लैंक नक्सा मिलता है इस्टेश्णी की दुकान से आप मंगा लेंगे और सभी को आठ दस चोटा मतलब किया इदा पूर творodore भारत का सबसे छोटा राज सिख्किम शुक्मा राज रहा तिक है उस तरह अगरा राज कूछेगा तरह भारत में 28 राजों में सबसे छोटा राज सबसे बड़ा राज याद रिखेगा और सम को कहा जाता है इसको साथ बहनों छे बहनों का राज भी साथ बहनों का राज भी का जाता है साथ बहनों का राज में एक भाई है जिसका नाम क्या है सिक्की मैसे भी कहा कहीं किताव में आठ बहनों का भी राज लिखा रहता है जो हिमाले से नदिया निकलती हैं उसके बिसे में चर्चा कर लिए जाए ध्यान से सुनिएगा मेरे हिसाफ से सब कुछ आपको समझ में आ जाएगा मैं पूरी कुछिस कर रहा हूँ यहां देखिए कैलास मांसरवर है यह है कहां यह आपको चीन में पढ़ता है ठीक है तिबबच चीन में पढ़ता है और चीन की लड़ाई अलग है उसकी चर्चा नहीं करेंगे और इस कैलास मांसरवर को याद रिखिएगा जो है चीन से बीजा लेना पढ़ता है जाने के लि किसे की हिम्मत किसकी अवकात नहीं है जो इस कैलास पर पर चड़ जाए तरमत लीजिए माउंट ओरेस पर चड़ सकते हैं लो कई बार चड़ है लो लेकिन इस पर कोई अभी तक नहीं चड़ा है यहां काने के मतलब क्या है यहां जो है मांसरवर जील है जिसका नाम बोला जा का जाता है अभी उसकी चर्चा करेंगे और यही ब्रम्पूत नदी को तिबत में सांको यहां दिहां का जाता है फिर आगे चलके जमना का जाता उसकी चर्चा बात में करेंगे यह मोटेबूट ॉय समझ刃गा यहां से निकला से सования यह नदी इसाटले नदी नदी निकला सिंधु नदी टीक है आप सालवर्ड में देखेंगे तो मैक्सिमम कोश्चन इनसे जरूर एक दो पूस्ता है सबसे पहला प्रश्ण याद देखिएगा भारती छेत्र में एक ऐलास मानसर नहीं आता है भारत की तीनों नदियां बहुत ही महतपूर हैं और एक प प्रश्ण क्या आएगा निम्लिखित में से कौन सी नदी का उद्गम भारत में नहीं है इन टीनों नदियों का उद्गम नहीं है ऐसे जोड़ लेगा या कि महनें चित्र के माध्यम थे झारहा हैं तो सबसे पहसे हम लोग आते हैं आप difis नदी इस नदी के मुझे चर्चा करने जा रहा है, सबसे पहले इस नदी की ब्रह्मपूत नदी की ठीक है, अब देखेगा, यहाँ यह चीज जो है कैलास मांसरवर है, भारत से बाहर तिबत में है, ठीक है, और यह नदी कैसे आती है, अरुड़ांजर परडेस में, नम्चा बरवा इसको शांगपू नदी का जाता है, ठीक है, तिबत में सांगपू नदी का जाता है, और यह सांगपू नदी तिबत से अवड़ांचल परडेस में परवेस करती है, आपके जहां में प्रशनाता है, अवड़ांचल परडेस में जहां यह परवेस करती है, उसका नाम क्या ह और यहां जैसे दिहाग नदी होते हुए जैसे यह असम में आई यहां देखेंगे तो फिर इसे ब्रहंपूत नदी के नाम से जाना जाता है और यहां असम में ब्रहंपूत नदी और फिर यहां देखेंगे कि एक जो है अस्थल पड़ेगा और इस अस्थल के दोनों और ऐसे नदी दीव जिला है पहला और एक लौता है इसकी विसम्प्रशना सकता है इसी ब्रह्मपुत नदी पर याद रिखेगा यहां जो है लोहित नदी है इसी लोहित नदी पर भूपेन हजारी का पूल यहा ढोला सदिया पूल है भारत का सबसे बड़ा नदी पूल है ठीक है ब्र顯पूत नदी जैसे ही याद रिहेएं कि बंगला देष में प्रोविष्ष करेगी, तो बंगला देष में उसका नाम क्या हो जाएगा? जमुना नाम हो जाता है, ठीक है? और इधर से गंगा नदी, इधर से गंगा नदी आई, तो गंगा नदी जब बांगला देश में परोईस करेगी तो उसका नाम पदमा हो जाता है अक्सर एक्जामनर इसका उठाता है अब यहाँ देखेंगे ब्रंपूत नदी जो इसका नाम जमुना हो जाता है गंगा नदी जिसका नाम पदमा हो जाता है दोनों एक जगह मिलते हैं और मिलने के बाद एक नदी का निर्माड करते हैं और इसका नम मेघना नदी हो जाता है और ये मेघना नदी बंगाल की खाड़ी में जाकर सुन्दर बन का डिल्टा बनाती है, मैग ग्रूप बनाती है या सुन्दी करण बनाती है यह पॉइंट याद रिखिएगा, एक्जामनर यहां से खुब प्रशन उठाता है, यह भी याद रिखिएगा, और हमेशा सिच्छा जो है, आसान से याद रिखिएगा, आसान से कटिन कोशिस करना चाहिए, इतना खुश जानिये, अब इसके बाद हम लोग आते हैं दूसरे नदी पे, ठीक है, दूसरा नदी हम लोग देखेंगे, यह 17 नदी की चर्चा करेंगे, और यह नदी देखेंगे, जो हमने लिखा है 17 नदी, तो कैलास मानसरवर से यह जो नदी निकल लई है, 17 नदी इसकी चर्चा करेंगे, आप देखेंगा, यह चीज़ कहां बना, यह आप देखेंगे, यहां आगया, यह है कैलास मानसरवर, चित को समझाने कलिम ने यहां ऐसे कर दिया, और यह 17 नदी जब चला, तो सिपकिला दर्रा, ठीक है, देखेंगे, सिपकिला दर्रा से यह परवेस कर रहा है, परवेस करके, यहां जब आ रहा है, लेकिन इसी 17 नदी में आप व्यास कुंद से नदी आ रही है व्यास नदी व्यासका अब राची नाम क्या है वपासा नदी याद रिखिएगा तो विपासा नदी का पूर्थला से होते हुए यहां आ रहा है और यहां आप ضबेंगे गोविन्ध सागड जला से है मानो निर्मी जलासे है याद रिखिएगा भारत का सबसे बड़ा जलासे है गोबिंद सागर जलासे भी याद रिखिएगा उत्तर पदेश का मानो निर्मी जलासे का नाम क्या है गोबिंद बलो याद रिखिएगा जलासे यह कहा है सोनबद में आप याद रखेंगे उसके ब कायराज से ही एक नदी निकलती है एक नहर निकलती है इस नहर को बोलते हैं इंद्रा गाधी नहर जो भारत की सबसे लंबी नहर का नाम क्या है इंद्रा गाधी नहर याद रिखिएगा ये राजस्थान में जो है बहुत लाब करती है इसलिए राजस्थान को नहरों का राज कि मिल जारी है और यह कहां चली जारी है पाकिस्तान में इसके आगे प्रस नहीं आते है टीक है इसी पिक है बाख manipण बात है टीक है एक दो नदियों की सबर्धित को बता दिया बता दिया और सिंदूクी Near में अब यहां से नदी एक निगला जिसका नाम किया है, सिन्दू, तो आई यह देखते हैं, सिन्दू की चर्चा करते हैं, यह सिंदू की नदी की बात करेंगे एक तो ब्रह्मपूत नदी यहां रहा हो जरूर लाइक करिए और अंग तक बने रही है बहुत इंपॉर्टेंट कंटेंट आपको मैं इस क्लास में याद कराने की पूरी कुछिस कर रहा हूं ठीक है अब देखेंगे यहां पर जब सिंदू नदी निकली तो यह लग्दाक राज से प्रवेस की लग्दाक है आपका हमने बता दिया important था अब हम लोग आगे आते हैं इसमें की गंगा नदी की बीसे में जानिएगा गंगा नदी की में अक्सर exam में आता है ठीक है सबसे पहले आप देखेंगे भागेर थी नदी ठीक है भागेर थी नदी और अले नदी दो नदियां आ रही है इधर से और दोनों नदियां एक जिले मिल नहीं है जिस जिले का नाम है देव प्रयाग और देव प्रयाग कहा है उत्तरा खंडबेटिक है जब अलखनंदा नदी भागिर्थी नदी देव प्रयाग जिले में मिल नहीं है तहां से यहां से इसका नाम क्या होता है गंगा नदी हो ज जगों पर जाती है कानपूल उत्रापदेस में गंगा खुझा करते हैं चैक ह sorrow में और इस बीच यह कितने तो 28 जिलों को याद रिखिएगा 28 जिलों को यह टर्श करते हुए जाती है सभी जिले याद रिखिएगा सभी जिले गंगा नदी के याद रिखिएगा दाइने तर्ट पे हैं सभी जिले जो 28 जिले से परफिश करती है सिर्फ बनारस याद रिखिएगा बनारस जो है बाय यहां देखेंगे गंगा नदी आगे जा रहा है बलियां से बिहार में परविश्च कर रहा है उसके पहले हम लोग चर्चा कर रहेंगे कि यहां से देखेंगे बंदरपुछ उत्राखंड से एक नदी निकल लए है जिसका नाम है यमुना नदी इतावा होते हुए हमीरपूर होते हुए बादा होते हुए प्रियागराज में आ जा रही है ठीक है और इतावा में या रही है यहां पर संगम बनता है और संगम क्या होता है जो है कुम मिला लगता है अब यहां आते गंगा नदी जो बलियां से बिहार में जा रही है बिहार से कहां चली आती है पटना चली जा रही है और पटना से फरक्का बाद होते हुए गंगा नदी बंगलादेश में पर रिसकर जाती है और बंग इधर नरमदा नदी याद रिखेगा और सत्पूरा परवद भी निकलता है यहीं से यह हैं से यहां से पटना जाती है और पटना से यहां से जय को भारत में पांच राजों को असफर्ष करते हुए निकलती है टीक है आगे आते हम लोग इसमें, यह हम लोग के जो है WhatsApp ग्रूप है, आप चाहें तो जूड़ सकते हैं सभी आपको नीजू इस पर दे दी चाहेगी यह Telegram ग्रूप है और हमारे टीम दौरा याद रिखिएगा GS में आपको पूर्टा लाने के लिए यहां आप देखेंगे एक ही चीज़ को तीम तरीके से त्यार करनी गया है लोग इसे लाइक भी कर रहा है, लोग पर्चेज भी कर रहा है आप देखेंगे e-pdf e-pdf आपको मिलेगा GSA content को, उसी e-pdf पर वीडियो मिलेंगे, उसी वीडियो पर आपको जो है video wide test मिलेंगे यानि एक ही चीज़ को pdf के रूप में पढ़ेंगे आप e-pdf होता है फिर वीडियो देखेंगे, पुना आप जो है उसको जब test देंगे तो आपके मन मस्तिक में इस मिती में देड़ तक content आजाएगा, जल्दी भूलेगा नहीं उसके बाद आप final test देंगे तब जाके आपको gs paper में पूड़ता आएगी याद रिखेगा, इसकी वैल्टी UPHC account के exam तक है assistant professor के account attachment के जब तक exam न हो जाए तक रहेगी इस test में आपको e-pdf notes मिलेगा, याद रिखेगा आपको लिखना होगा, उसके बाद इसमें bilingual, Hindi, English में रहेगा, दोनों भासा में, Salward paper, 24 से लेगा अभी तो जितने exam हुआ है, सब इसमें रहेंगे इसमें regular practice set आपको मिलेंगे याद रिखेगा, अपडेट होता रहेगा, जब तक exam आपको लिखेगा, अपनी गलतियों को exam से पहले practice करके सुधारें, ताकि योग गलतियां exam center में आपकी ताकत बनकर आपको जिद जिलाए, ठीक है हमारे दोरा ये चार बुक निकाला गया है, चारो GS का बुक है, इसमें जो है 80 model paper है, इसमें आपको free किया है, कि ये जो है omar sheet free मिलेगी, आपको delivery charge फिली मिलेगा, ये आप imagine सही मंगा सकते है जिसका rate 499 रुपए है याद रिखिएगा, imagine दोरा इसको best seller का किताब मिला हुआ है, और ये समान अध्यान का, मेरे हिसाब से जितने भी प्रफेसर की exam देने जा रहे हैं, किसी भी state को, आपको या वैसे भी GS जिनका कमजोर है, उनको ये मंगा लेना चाहिए, और जो है, आपको exam EGS में जितने भी प्रफेसर इंक्वाटेंट है, ये पढ़के ही आपको जाना चाहिए, और इसके साथ आपको free में ये, आपको M.A.C. मिलेगी, मत आए गया था, चलिए आए देखते हैं, आगे क्लास में इसमें, आगे मिलों देखेंगे, कि भारत की प्रभूग न दिया, एक तो प्रस्ण ये रहता है, मिलान करने वाला, कि कौन सा अस्थान, किस नदी किनारे है, एकदम या आप रटे रहिएगा, ध्यान से सुनिएगा, मैं कोशिस कर रहा हूँ, आपको याद हुज रिखेंगे, जमना भी है, गंगा भी है, किस नदी किनारे है, तो गंगा नदी किनारे है, अब आप पूछेंगे और जिले, और जिले कि विसम एक जाम है, बहुत कम प्रशनाता है, सालवर देख लिएगा, ये इंपोर्टेंट है, डीबुगर्ड, गोहार्टी, किस नदी कैथी मिल जाती है, नि बनारस में भी ये जाके समाथ जाती है, उज्जेन किस नदी किनारे है, उज्जेन जो है सिक्टरा नदी किनारे है, नासिक किस नदी किनारे है, नासिक गुदावी नदी किनारे है, और इध्या सर्यू नदी किनारे है, कलकत्ता हुगली नदी किनार रहे हैं, आहमदावाद किस नदी किनारे है, आहमदावाद सावरमती नदी किनारे है, लुधियाना किस नदी किनारे है, लुधियाना सतन नदी किनारे है, विजयनगर किस नदी किनारे है, विजयनगर किस नदी किनारे है, उडिसा, उडिसा आपके महान नदी किनारे है, सू क्योंकि प्रस्टनिश्चित आ जाता है याद रिखेगा आप इसके पहले को सालबट को देख लिजेगा इसलिए उत्तर पदेश की विसे में आप जान जाएगा ठीक है उत्तर पदेश का सबसे बड़ा चुड़ी अगर कहा है तो याद रिखेगा गोरखपुर में है सहीद असफल लखा ठीक है नेश्ट आते हम लोग नदियों की किनारे कुछ महतकूर देश जो अकसर एकजाम में पुछा जाता है इनके विसे में विचर्शा कर लेते हैं निवियार कहा है अमेरिका में जानते हूंगे निवार 80 नदी किनारे है पाकिस्तान का लाहोर जो है किस न नदी किनारे है पेरिस फ्रांस में है तो सीड नदी किनारे है लंदन की से लंदर विटेन की राज़ा ने किस नदी किनारे है तो टेम्स नदी किनारे है और सीडनी आश्टेलिया जो है डार्लिंग नदी किनारे है और काहिरा मिस्र जो है नील नदी के किनारे है नेश पॉ के पासे हो रहा है किष्णा Senha नदी का उद्गम कहां कहां से हो रहा है मःबले सवर्पषवारत के पास हो रहा है जैसे भारत की सबसे लंबी नहर, इंद्रागादी नहर, उत्तर प्रदेश की सबसे लंबी नहर, सारदा नहर याद रखेगा इससे प्रशनाते हैं अब आप चर्चा करेंगे हम लोग नील लदी की विसमें ठीक है, नील लदी की विसम देखिए कि आगा प्रशनाते हैं, नी सबसे बड़ी नदी अमेजा नदी और जो सबसे लंबी नदी कहा है ब्राजिल में याद रिखेगा उसके बाद कांगो नदी इसी का जाहरे नाम भी हो गया है तो जो है विश्वती रेखा को दो बार काटती है ऐसी आप देखेंगे यहां आरिवाइज करते हैं आप जान रह माही नदी याद रिखेगा भारत की लिए गुजरात में करकर रिखा को दो बार काटती है यानि यह करकर रिखा है इसके जो है घुञारत का जिवासम लेके जाती है जिए घार। की दामोदर नदी को रूरुर नदी के नाम से जाना जाता है ये जर्मणी में है फीक है नदी ओ समंदित परिछा उपयोगी मातपुर्टत याद रिखेगा बात कुशता है जहेलम नदी पे कौन सी परयोझना है तो तुल्बूल परयोझना है ताप्ती नदी पे कौन से परियोजना है बताए उकाई परियोजना है महा नदी पे कौन से परियोजना है हिराकुंड बाद है गुदावरी नदी पे कौन से बाद है हुसेन सागर बाद है किष्णा नदी पे कौन से बाद है नगारजुन बाद है अब पॉइंट चर्चा करेंगे बिल्कुल याद रखिएगा इसको important है ध्यान से सुनेंगे मेरे खाल से सुनके ही आप एक दूबार देखलेंगे वीडियो तो याद हो जाएगा इसमें next point है भारत की सबसे लंबी नहर इंद्रा गाधी नहर चार राज राजस्थान प्रदेश की सबसे लंबी नहर सार्दा नहर अरभी में बोला वही लिखा गया है दच्षड भारत की गंगा कावेरी देखिएगा यहां भारत लिखा है और दच्षड की गंगा गोदावरी याद रखेंगे आप उत्तर प्रदेश में चंबल नदी केवल इटावा जिले म बहते हुए यामुना नदी में मिल जाती है याद रखेंगा एक है नालेजपार कहा है गोतम बुन्द का नोड़ा में है एक है अब अबर सफारी टावा में है भारत की रूर नदी दामोदर नदी को कहा जाता है दरकरड़े पठार से इंद्रावती नदी निकलती है जिस पर चित्रकुड जल परपात है जिसे भारत का मियागरा जल परपात के नाम से भी जाना जाता है उत्तर भारत और दच्छिड भारत की नदियों को अमृत पर यूजना की माधियम से जुड़ा जाता है ठीक है परियार नदी केरल में नौका दढ़ होती है लोहित नदी पर ड्होला सदिया पूल है भारत का सबसे बड़ा नदी पूल याद रिखेगा इसके पहले कौन सा था तो महत्मा गाधी पूल था जो हाजीपुर से पटना के बीच में था ठीक है साथ किलोमेटर लबक था यह लबर नौ किलोमेटर है ठीक है अमरकंटक के पठार से नर्मदा रिखेगा नर्मदा नदी और सोन नदी निकलती है भारत की तीन नदिया भरंस घारटी बनाती है तो जैसे पहला नर्मदा नदी दूसरा ताथी नदी तीस़रा दामुदर नदी याद रिखिएक हैं अ था झाधा, और लखलती नर्मदा नदी जबलताती है, इक दम आपक तमिलाडु केरल राज के बीच में कई के कितामें पंडुचेरी भी लिखा रहता है, ठीक है, मुखरुप से करनाटक तमिलाडु केरल याद रखिएगा, पंडुचेरी का भी नामा तक ते आ रहे हैं, यह आज की क्लास जो है, यहीं समाप करते हैं, वीडियो अच्छा लगे लाइक जिस सब्सक्राइब जरूर करिएगा, सेर जरूर करिएगा अब इसे, मिलते हैं जल्दी नेक्ट क्लास में, आप सब ने इतना देर तक इस वीडियो को देखा, इसके लिए आप सब को बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं नेक्ट वीडियो में, जै हिन, जै भारत! एक्जाम में सहायक सिद्ध होगा उप्रोक्त एक्जाम के बिगत वर्टों के पेपर का एनलेसिस करने के बाद वर्तमान एक्जाम पैटरन पर इसको अनभवी टीम द्वारा तयार किया गया है जो कि आपके समान अध्यन जनरल इस्टडीज एक्जाम के स्कोर को बढ़ाने मे सहायक सिद्ध होगा इस इन इंग्जाम की कुझी जियस पेपर होता है इसमें कुझी चार बुक में 80 माडल पेपर हैं जिसमें समान ध्यन स्लेबस के सभी शेतरों से महतपूर वा चुनिंदा प्रस्ण हैं जो की अक्सर इंग्जाम में उच्छे जाते हैं इस